नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार के पॉप सिंगर Daler Mehndi के बारे में। बात शादी की हो या फिर किसी जश्न की, जब तक Daler Mehndi का पंजाबी गाने पर लोग जमकर थिरक नहीं लेते, जश्न अधूरा रहता है। जब Daler Mehndi की दमदार आवाज़ लोगों के कानों में पहुंचती है तो पैर खुद ही थिरकने लगता है। संगीत की दुनिया का जाना माना नाम Daler Mehndi, इनका वास्तविक नाम दिलेर सिंह है, किंतु संगीत की दुनिया में इनको लोग Daler Mehndi के नाम से जानते हैं। Daler Mehndi का जन्म पटना में हुआ था। इनका पेशा सिर्फ गीत गाना ही नहीं है, यह संगीत निर्माता और गीत लेखक भी है। इनके गाने की शैली फोक, रॉक, पॉप के साथ ही भांगड़ा संगीत भी है। Daler Mehndi का संबंध एक ऐसे परिवार से है जिसमें हमेशा से गायकों की भरमार रही है। Daler Mehndi ने अपनी बुलंद आवाज़ की वजह से भांगड़ा गीत को पूरे देश दुनिया भर में लोकप्रिय बना दिया। पॉप संगीत उद्योग की स्थापना बॉलीवुड में Daler Mehndi ने ही की है। पटना से नाता रखने वाले Daler Mehndi का जन्म 18 अगस्त 1967 को पटना में ही हुआ था। Daler Mehndi को बचपन से ही संगीत का बहुत शौक था, इसलिए उन्होंने 5 साल की उम्र से ही गीत गाने की कला को सीखना शुरू कर दिया। अब बात करते हैं Daler Mehndi के परिवार के बारे में। उनकी माता का नाम बलबीर कौर है, जो कि राज्य स्तरीय पहलवान रह चुकी है, और इनके पिता अजमेर सिंह चंदन भी प्रसिद्ध और बहुत ही अच्छे गायक रहे हैं। Daler Mehndi कुल मिलाकर 5 भाई बहन हैं, जिसमें शमशेर मेहंदी जो इनके बड़े हैं, जो इनके सबसे बड़े भाई हैं, उनका निधन कुछ दिन पहले ही हुआ है। वहीं इनके छोटे भाई mika singh भारत में संगीत की दुनिया में धमाल मचा रहे हैं। वहीं अब हम बात करते हैं इनके विवाहित जीवन की, तो इनकी पत्नी का नाम तरनप्रीत कौर है। इनके 4 बच्चे हैं। इनकी बेटी अजीत कौर मेहंदी ने पंजाब के सिंगर हंसराज हंस के बेटे नवराज हंस के साथ विवाह किया है। अब बात करते हैं Daler Mehndi के करियर के बारे में। इनका सबसे पहला एल्बम Bolo Ta Ra Ra था। इस एल्बम ने पूरे देश में अपना धूम मचाया था। इस एल्बम के फेमस होने का अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है कि इनके करीब 20 मिलियन के आसपास कॉपी बेची गई थी। Daler Mehndi ने Magnasound के साथ 3 साल के लिए 3 एल्बम का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। Daler Mehndi ने साइन 1995 में अपना पहला एल्बम रिकॉर्ड किया था, जो कि Magnasound के साथ कॉन्ट्रैक्ट का पहला एल्बम था, जो पूरे भारत में तहलका मचा दिया था। पहला एल्बम हिट होने के बाद इनका दूसरा एल्बम Dardi Rab Rab सन 1996 में, और इस एल्बम ने फिर से पूरे भारत में खलबली मचा दी।
जिसके बाद इनके विरोधियों के मुंह पर ताला पड़ गया और लगातार सफलता के नए शिखर पर वो चढ़ने लगे। Magnasound और Daler Mehndi के कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार इनका तीसरा एल्बम बल्ले बल्ले सन उन्नीस में रिलीज हुआ, जिसमें बॉलीवुड के म्यूजिक इंडस्ट्री के नए रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। इसके बाद Magnasound और देश के लोगों द्वारा इन्हें सुपर एलिबिटी कहा जाने लगा था। इसी एल्बम के चलते इन्हें द टर्बिनीड तरनाडा और सुल्तान ऑफ स्विंग जैसे शीर्षक से इंटरनेशनल मीडिया ने सम्मानित किया था। सन उन्नीस में ही Daler Mehndi ने फिल्मों में भी गाना गाना शुरू कर दिया। अमिताभ बच्चन पर फिल्माए गए मृत्युदाता फिल्म में ना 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 रे गाना खूब पॉपुलर हुआ था। इस गाने को Daler Mehndi ने खुद ही कंपोज किया था। उन्होंने कलर्स चैनल के टॉक शो इंटरटेनमेंट की रात में अपने भाई mika singh के साथ पहुंचे थे, जहां उन्होंने अपने करियर के दौरान के स्ट्रगल को शेयर किया, जिसमें उन्होंने बताया था कि मैं काफ़ी छोटा था तब मैं यूएस से भारत काम करने के लिए आया था। मेरे पास सौ डॉलर थे जो मात्र छः महीने में ही समाप्त हो गए। उन्होंने बताया कि सिंगर बनने के चक्कर में सब कुछ बिक गया। नौबत यहाँ तक आ गई थी कि मुझे कपड़े भी लोगों से मांग कर पहनने पड़े थे। उन्होंने कहा कि स्ट्रगल के दौर में एक समय ऐसा भी आया था कि मुझे लगने लगा था कि अब बस मुझे मर जाना चाहिए। Daler ने आगे बताया कि इसके बाद उन्हें एक से बढ़कर एक काम मिला। सबसे पहले उन्हें एक स्टेज शो में काम मिला। इसके बाद एक गाना ऑफर हुआ जिसके लिए उन्हें 150 रुपये फीस दी गई थी। Daler ने बताया कि एक समय पर मैं 150 रुपये में भी गाना गाता था और आज मैं गाने के लिए 1 करोड़ रुपये लेता हूं। Daler Mehndi ने संगीत के अलावा बहुत से सामाजिक कार्यों में हिस्सा लिया। Daler Mehndi साल 2016 में भारत सेवा रत्न पुरस्कार सम्मान से नवाजा जा चुका है, क्योंकि इन्होंने भारत के अंदर कई पेड़े और पौधों को लगाने का कार्य किया था। Daler Mehndi ने साल 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी ज्वाइन की। इससे पहले इनका राजनीति से कोई वास्ता नहीं रहा। बताया जाता है कि भाजपा सांसद हंसराज हंस Daler Mehndi के बेहद करीबी है और उनके कहने पर ही Daler Mehndi ने बीजेपी ज्वाइन किया था। संगीत से जुड़े हुए और भी ऐसी हस्तियों के बारे में जानने के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।